वर्षों से बन रही सड़क के लिए पटना गया आने का रास्ता दोगुना हो गया है। National Highway Authority of India NHAI से पटना HighCourt ने यह पूछा है कि क्या डोभी हाईवे सिक्स लेन का बन सकता है? क्या डोभी पथ फोर लेन के रूप में बन रहा है और यह जब प्लान किया गया था तब इसे सन 2012 के ट्रैफिक अनुमान के आधार पर प्लान किया गया था। हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश संजय करोल ने सुनवाई करते हुए बिहार सरकार के अपर महाधिवक्ता अंजनी कुमार शाही और आलोक कुमार द्वारा दी गई जानकारी के आधार पर एनएचएआई से यह आकलन करने के लिए कहा है कि गया डोभी पथ सिक्स लेन का बन सकता है क्या। जानते चले कि सड़क पर ट्रैफिक बढ़ने की वजह से जहां 10 साल पहले पटना से गया की यात्रा दो तीन घंटे में पूरी हो जा सकती थी, अब कम से कम चार घंटे पाँच घंटे लग जाते हैं। पटना से नदी के रास्ते पुनपुन होकर यह सड़क बन रही है। इसे बनने में इतना वक्त लगा कि पटना HighCourt के सामने इस सड़क के भविष्य की क्षमता को लेकर बहस हुआ है। संजय करोल के सामने यह प्रश्न भी आया है कि इस हाईवे के लिए पुनपुन नदी पर पुल बनाने के लिए जल संसाधन विभाग से अनुमति नहीं ली गई है। हाईकोर्ट ने इस विषय पर इस हाईवे के बनने के प्रति उदार रवैया अपनाते हुए निर्देश दिए। बिहार के विकास आयुक्त निर्देश दिया है कि वह विभागों के बीच में सुलह सफाई करवा दे। अंत में यह बता दें कि पटना डोभी पथ से न केवल बोधगया और गया पटना के करीब हो जाएगा और न केवल बुद्धिस्ट सर्किट के लिहाज से इसका महत्व होगा, बल्कि यह सड़क ग्रैंड ट्रंक जीटी रोड पर जाकर मिलेगी। जानते चले कि कलकत्ता से लेकर दिल्ली तक की सड़क जीटी रोड फोर लेन से सिक्स लेन में विकसित की जा रही है। इस तरह पटना से धनबाद, रांची, जमशेदपुर या कलकत्ता जाना आसान हो जाएगा। बिहार में इसी तरह एक और प्रमुख सड़क है पटना से हाजीपुर होकर मुजफ्फरपुर की सड़क। यह हाजीपुर से मुजफ्फरपुर तक फोर लेन है। इस सड़क पर भी अभी के हिसाब से ट्रैफिक ठीक है, पर चूंकि मुजफ्फरपुर बिहार के कई जिलों को जोड़ता है, इसलिए किसी अन्य एक सड़क को सिक्स लेन बनाए जाने की ज़रूरत हो सकती है, तो वह पटना मुजफ्फरपुर हाईवे है। Vimarsh News की इस सूचना को विकास में दिलचस्पी लेने वाले लोगों के बीच शेयर करना ना भूलें।